Hello student, welcome to my channel. आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे टॉप मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन। तो टॉप टेन क्वेश्चन यानी जो टॉप टेन में क्वेश्चन है जो हर साल बोर्ड एग्जाम में ज़रूर आते हैं, तो ऐसे क्वेश्चन के बारे में हम पढ़ेंगे और यह क्वेश्चन ज़रूर आपके एग्जाम में आएंगे। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट है, किसी वैद्युत द्विध्रुव के कारण अच्छी स्थिति में किसी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक प्राप्त कीजिए। ये एक मोस्ट और हर साल एग्जाम में देता है, जरूर देता है, ठीक है। उसके बाद दूसरा है, दूसरा नंबर हम पढ़ रहे हैं, तो लिखा है कि वैद्युत द्विध्रुव के कारण निरक्षीय स्थिति में किसी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक प्राप्त कीजिए। ये भी आपके लिए मोस्ट और बेहद इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, ये ज़रूर आता है एग्जाम में। फिर तीसरा नंबर देखते हैं, दे रखा है कि वैद्युत स्थैतिकी में गॉस के नियम को लिखिए तथा उसके सिद्ध कीजिए, ठीक है। गॉस का नियम लिखना है और गॉस के नियम को क्या करना है, सिद्ध करना है। ये सब जितने क्वेश्चन बता रहे हैं 5 मार्क्स के क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में ज़रूर आते हैं। अगर आप इन सब क्वेश्चनों को 10 क्वेश्चन, टॉप 10 क्वेश्चन है, अगर आप याद कर लेते हैं तो इसमें से आपका ज़रूर आएगा। और ये बिल्कुल एन सी ई आर टी बेस्ड है, एन सी ई आर टी से लिया गया ये सब क्वेश्चन है और एन सी ई आर टी में हर साल क्वेश्चन ही आता है। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं 4 नंबर, समांतर प्लेट संधारित्र के लिए व्यंजक का निगमन कीजिए तथा इसकी धारिता को कैसे बढ़ाया जा सकता है इसको भी लिखिए। तो ठीक है स्टूडेंट, ये सब जितने भी आप क्वेश्चन पढ़ रहे हैं इन सब के आंसर, इन सब के डेरिवेशन, इन सब के वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद आप नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट दे रखा है पांचवा नंबर, मुक्त इलेक्ट्रॉनों की अफवाह वेग से आप क्या समझते हो, ठीक है। मुक्त इलेक्ट्रॉनों के अफवाह वेग से आप क्या समझते हो, मुक्त इलेक्ट्रॉनों के अफवाह वेग के आधार पर ओम के नियम की व्याख्या करना है, ठीक है स्टूडेंट। यहाँ पे पहले आपको क्या करना है, अफवाह वेग से क्या समझना है इसको लिखना है, मुक्त इलेक्ट्रॉन से अफवाह वेग के आधार पर ओम के नियम की व्याख्या करना है, ये हो गया। अब इसके बाद छठवां क्वेश्चन हम देखते हैं, तो दे रखा है कि दो समांतर धारावाही चालकों के बीच कार्य करने वाले बल का सूत्र स्थापित कीजिए, ठीक है। तो आपको इसको ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद इसका निगमन करना, ये नहीं कि निगमन पूछा कोई और का, एग्जाम में किसी और का निगमन कर कर चले आए। तो आप बिल्कुल ध्यान से पढ़िए कि दो समांतर धारावाही चालकों के बीच कार्य करने वाले बल का सूत्र ज्ञात कीजिए, ठीक है।
ये हो गया। उसके बाद सातवां क्वेश्चन है कि अन्योन्य प्रेरण गुणांक की परिभाषा, ठीक है, अन्योन्य प्रेरण गुणांक की परिभाषा आपको लिखना है एवं मात्रक भी लिखना है कि इसका मात्रक क्या होता है। फिर उसके बाद इसी में दे रखा है कि दो समतल कुंडलियों के बीच अन्योन्य प्रेरक के लिए सूत्र को स्थापित कीजिए, जिसका डेफिनेशन लिखना है उसी को क्या करना है, स्थापित करना है। कुंडलियों के बीच, दो समतल कुंडलियों के बीच अन्योन्य प्रेरक के लिए सूत्र स्थापित कीजिए, ठीक है स्टूडेंट। तो आप इस समय physics के किस चैप्टर की पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है, और उसमें क्या डाउट आपको हो रहा है, आप हमें कमेंट में ज़रूर करके बताइएगा, ठीक है स्टूडेंट, कि आप physics में इस समय क्या पढ़ रहे हैं, कौन सा चैप्टर पढ़ रहे हैं, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दे रखा है कि ट्रांसफार्मा की रचना, ठीक है, ट्रांसफार्मा तो आप जानते हैं, उसकी रचना करना है तथा कार्य विधि का वर्णन करना है कि वह कार्य कैसे करता है उसका वर्णन करना है। फिर इसमें दे रखा है एक और क्वेश्चन इसमें पूछ दिया, इसमें पटलित लौह क्रोड का क्या महत्व है, ठीक है स्टूडेंट। देखिए ये फाइव नंबर का क्वेश्चन है, आपको इसमें डेरिवेशन भी करना रहता है और इसकी क्रियाविधि विधिवत लिखना रहता है, ठीक है, तभी तो आपको फाइव नंबर गेन कर पाओगे, अदरवाइज फाइव नंबर नहीं मिलेगा, ठीक है। और इसमें इसका बीमा कैसे निकालते हैं, इसका मात्रक लिखेंगे तो फुल मार्क्स कैसे मिलता है, इसका अगर वीडियो आप चाहिए तो आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हो, ठीक है, कि फुल मार्क्स कैसे मिले, लॉन्ग क्वेश्चन को हम डिराइव कैसे करें, ठीक है, कैसे लिखें कि फुल मार्क्स हमें मिलते हैं, क्योंकि लॉन्ग क्वेश्चन में देखिए फुल मार्क्स की संभावना तो नहीं रहती है, लेकिन फुल मार्क्स मैं दिलवाऊँगा आपको, कैसे दिलवाऊँगा इसके लिए आपको हमारे चैनल पर वीडियो अवेलेबल है, आप वहाँ जाकर देख सकते हो। और अपने एग्ज़ाम में ये सब जो लॉन्ग क्वेश्चन है इसमें आप क्या फुल मार्क्स पा सकते हो, ठीक है। तो फुल मार्क्स पाने के लिए आप हमारी वीडियो को ज़रूर देखिए, आपको हंड्रेड परसेंट फुल मार्क्स मिलेगा, आपको क्वेश्चन पर भी नंबर मिलेगा। इसके लिए भी मैं अपने वीडियो पर बताया हूँ उसी में कि क्वेश्चन पे भी आपको लॉन्ग क्वेश्चन है तो इस पे नंबर कैसे मिलेगा, इसको आपको कैसे सॉल्व करना है, ठीक है, तो इसके बारे में भी बताया हूँ। अगर आप थोड़े कमज़ोर भी हैं तो एग्ज़ाम में कैसे क्रैक करें, कैसे एग्ज़ाम को पास करें, टीचर क्या देखता है एग्ज़ाम में, इसके बारे में मैं विधिवत बताया हूँ, आप वहाँ जाकर देख सकते हो और एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स ले आ सकते हो, ठीक है। उसके बाद नाइन क्वेश्चन हम देखते हैं स्टूडेंट, दे रखा है कि विद्युत चुंबकीय तरंगे क्या हैं, इनकी चार विशेषताओं को बताइए या वर्णन कीजिए। देखिए फाइव मार्क्स का क्वेश्चन है तो इसमें पूछ रखा है विद्युत चुंबकीय तरंग क्या है, ठीक है, आपको ये बताना है कि विद्युत चुंबकीय तरंग क्या है। उसके बाद इनकी चार विशेषताओं का वर्णन कीजिए, यानी विद्युत चुंबकीय तरंग एक नंबर का हो गया और इनकी चार विशेषताओं का वर्णन आप करेंगे तो ये चार नंबर, यानी चार एक पाँच नंबर। तो ये पाँच नंबर का क्वेश्चन है स्टूडेंट और बेहद इंपॉर्टेंट है और ये हर साल एग्जाम में देता है। मैं कह रहा हूँ कि अगर आप इसमें से जितने क्वेश्चन मैं बताया हूँ अगर याद कर लेते हैं, तैयार कर लेते हैं, डेरिवेशन को फिट कर लेते हैं, तो आपका पाँच नंबर एग्जाम में रख कर आया है, ठीक है। ज़रूर इसमें से चार से पाँच क्वेश्चन जरूर आएंगे आपके पेपर में।
फिर दे रखा है टेन नंबर कि बीट स्टोन सेतु का परिपथ आरेख तथा संतुलन के प्रतिबंध का व्यंजक प्राप्त कीजिए। ठीक है, व्यंजक को प्राप्त करना है। आपको जो भी डाउट हो, एग्जाम से रिलेटेड जो भी परेशानी आ रही हो, जो भी दिक्कतें आ रही हो, जो भी मुसीबत आ रही हो, आप मुझे कमेंट कर कर बताइए, उस मुसीबत को मैं सॉल्व करूंगा। और आप चाहे तो मुझसे व्हाट्सएप से जुड़कर भी सवाल को सॉल्व कर सकते हो। न्यूमेरिकल से रिलेटेड हो, डेफिनेशन से रिलेटेड हो, हिंदी से रिलेटेड हो, केमिस्ट्री से रिलेटेड हो, बायो से रिलेटेड हो, सभी प्रकार के जो डाउट हैं आपके सब्जेक्ट से हमारे चैनल पे पढ़ाए जाते हैं, बताए जाते हैं विधिवत। आप उसको समझ कर जानकर एग्जाम में अच्छे मार्क्स ला सकते हो। ठीक है, thank you.